वारानसी के सांसद और देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी काशी वासियों को परिवार का सदस्थ से मानते हैं ऐसे में हर काशी वासी भी नरेंद्र मोदी को अपने परिवार का सदस्थ से मानता है आज जहाँ एक तरफ लोग सभाचुनाओं को लेकर पार्टी के जरीए विबिन्द प्रकार की रैलिया जनसभा और जनसंपर्क कर लोगों को बीजेपी के पक्ष में वोट देने के लिए कहा जा रहा है वहीं काशी के जेवती शाचार्रे पंडित हरेंद्र उपात ध्याय द्वारा वैदिक और तांत्रिक अनुस्ठान किया जा रहा है ताकि भारत विश्व गुरू बन सके अम अवस्या के दिन 11 दिवस्ये चलने वाले इस अनुस्ठान के नौवे दिन जो नौपुर्ण ब्रह्मा होता है शत्रिये विधायक सौरव स्रीवास्तव पूजा में शामिल हुए इस पूजा में मुख जजमान प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और मुख मंतरी योगी आदित्यनाथ है प्रतिनीधी के तौर पर विधायक इस पूजा में शामिल हुए वही इस मौके पर विधायक सौरव स्रीवास्तव ने कहा कि देश के सभी रास्टवादी लोग जो देश का हिट चाहते हैं देश का भला चाहते हैं जो चाहते हैं हमारा देश पुनह विश्व गुरू बने हमारे देश की धाक पूरे विश्व पर हो वो चाहते हैं प्रध चाहते हैं कि हमारे देश की दहाट पूरे वश्यों में जम्हें। ज़याते हैं कि हमारे देश की दिशियों सुरख्षित रहे! आगे बढ़ें, समरिद रहें, स्वस्त रहें उन सब की कामना है कि आदरी प्रधान मंत्री शे नरेंदर मुदे जी पुना जीते हैं भारती इंता पार्टी की विजय हो केंदर में भारती इंता पार्टी की सरकार बने जो इसी तरह से हमारे देश को पिछले दस वर्षों की जो यात्रा है उसे आगे बढ़े वहीं पंडित हरेंद रुपाद्याई ने बताए कि भारत देश विश्व गुरू बने प्रदान मंत्री ही ये कार्द कर सकते हैं इसलिए माकाली के आश्रम में तंत्र विधी द्वारा यह कामना किया गया वो विजय हो यह ग्यारा दिन की पूजा है यह अनुष्ठान माननिया स्री पिधान मंत्री जी को विश्व गुरू का खिताब दलाने के उद्देश से हमारे गुर्देव इस अनुष्ठान को रखे हैं और ग्यारा दिवसिय है अनुष्ठान है जो बेद और तंत्र से संबंदित है इसमें हमारे गुर्देव का कहना है कि माननिया पिधान मंत्री विश्व गुरू के पद पर आशकत हों और हमारा देश सनातन से ओत्रोत हो यही कामना है यहां हमारा सनातन धर्म जो है उत्रोतर भिश्व में भृधि करे इसके लिए बहुत बड़ा रोल माननी प्रधान मंतरी नरेंडर मोदी जी का है और हमारा भारतबर्स भिश्व गुरू बने वारा नसी से आशुतूश उपाद्याय की खास रिपोर्ट